Good morning everyone. आज है सेकेंड अक्टूबर 2023। आप सभी को गांधी जयंती की बहुत बहुत शुभकामनाएं। तो सुबह होते ही पहुंच गई हूं छत पर कपड़े डालने, कपड़े सुखाने के लिए। और आज वेदर फोरकास्ट भी चेक कर लिया था कि आज तो बारिश नहीं होगी, तो सोचा कि सबसे पहले कपड़े धो कर के ही उसको अरेंज करने में समझदारी है। तो सारे कपड़े जल्दी जल्दी सुखाने लग गई और डालने लग गई वहाँ पे छत पर। हवा अच्छी चल रही थी और हल्की हल्की धूप भी आनी शुरू हो गई थी, आप देख पा रहे होंगे छत पर। अ, वैसे पूरे घर में मेरा जो विला है, it's a four B H K triplex villa, तो उसमें सबसे अच्छा पार्ट अगर मुझे कुछ भी लगता है तो वो है हमारा टेरेस, because terrace पे बहुत खुला खुला है एंड लाइक ऐसा लगता है डायरेक्ट आप आसमान के नीचे हो, और जो कि आपको वो फीलिंग एक फ़्लैट में नहीं आ पाती, because flat थोड़ा क्लोज काइंड ऑफ स्ट्रक्चर होता है जहाँ पे इतनी ज़्यादा ओपननेस नहीं होती है, और ओपननेस के लिए मोस्टली आपको घर के बाहर पार्क या कहीं और निकलना पड़ जाता है। तो यहाँ पर मैं कपड़े डाल चुकी थी और फाइनली उनको थोड़ा खिसका कर धूप में कर रही थी। उसके बाद फिर मैंने सोचा कि प्लांट्स में जल्दी से पानी डाल देती हूँ, क्योंकि आज जैसा कि मैंने आपको बताया वेदर फोरकास्ट मैंने चेक कर लिया था कि आज बारिश नहीं होने वाली थी, तो धीरे-धीरे डेफिनेटली धूप काफ़ी कड़ी हो जाती दोपहर होने तक। तो इसलिए फिर मैंने सोचा कि नहीं, प्लांट्स में पानी डालकर ही एक और काम अपना ख़त्म कर लेती हूँ। तो क्योंकि ऐसे आज मंडे है, मंडे हार्डली कभी छुट्टी रहता है, पर आज ड्यू टू गांधी जयंती छुट्टी थी, तो बाकी घर के सारे काम भी निपटा रही थी साथ ही साथ। आज और भी बहुत सारे काम मैंने किए जो कि मैं ऑब्वियसली आने वाले समय पे आपको बताते ही जाऊंगी। और यहाँ पे जल्दी जल्दी प्लांट्स को, फूल पत्तियों को नहला दिया और फिर नीचे चली गई आटा लगाने के लिए। तो आज एक स्पेशल आटा आपको दिखा रही हूँ जो हम मोस्टली बनाते रहते हैं घर में। तो यहाँ पे आटा लिया है, यहाँ पे है अजवाइन मंगरेला, एंड then इसके बाद इसमें डाला है नमक, उसके बाद इसमें डाला है मैंने सारा pizza mix and all that leftovers जो भी थे। उसके बाद डाल दिया है घिसा हुआ लौकी या घिसा हुआ कद्दू, उसके बाद कल का बचा हुआ पनीर वो डाल दिया है, और उसके बाद गूँथ कर आटा रेडी कर लिया है। थोड़ा सा भी पानी इसमें डाला नहीं है मैंने। अभी हम फ़िलहाल रेडी हो रहे हैं ब्रेकफास्ट करने के लिए। तो आप सोच रहे होंगे ब्रेकफास्ट करने के लिए इतनी तैयारी क्यों?
तो ब्रेकफास्ट करने के लिए हम बाहर जा रहे हैं और यहाँ पर हमारे सामने है इडली चटनी, केसरी बात एंड मैं खा रही हूँ मसाला डोसा और अपनी कॉफ़ी पी रही हूँ। उसके बाद और एक प्लेन डोसा खाया और फिर उसके बाद केसरी बात हम लोग दोनों का फेवरेट है, मेरा और मेरे बेटे का। और फिर उसने जूस पिया, मस्क मेलन जूस। और हमारा ब्रेकफास्ट आज हमने बाहर ही किया, तो घर में एज सच कुछ बनाया नहीं था। उसके बाद घर आने के बाद मैंने चावल चढ़ाना था मुझे और साथ ही साथ मुझे और भी बाकी सारे काम निपटाने थे घर के। तो फिर सबसे पहले मैंने सोचा कि लंच की तैयारी कर लेती हूँ और लंच की तैयारी करने के लिए मैंने आज रिज गार्ड यानी कि तुरई काट करके रखे थे और तुरई की सब्ज़ी बनाने वाली थी। ये देखिए कल का निकाला हुआ घी आपके सामने है, अच्छे से जम गया है एंड होममेड घी है। उसके बाद मस्टर्ड ऑयल डाल दिया, सरसों का तेल, और उसके बाद आ, मैं आ, उसके बाद फिर मुझे उसमें जीरा डालना था तो जीरा डाला, लेकिन मैं मिर्ची निकालने चली गई थी और फिर तेल में मैंने पहले मिर्ची डाल दी और फिर मैंने डाल दिया उसमें जीरा एंड then डाल दी उसमें तुरई। वेजीज़ में बहुत ज़्यादा ऑप्शन समझ नहीं आता है। अदरवाइज़ आप या तो मशरूम खाइए, पनीर खाइए, या कि कुछ ही फेवरेट सब्जियां हैं मेरी, सारी की सारी सब्जियां मेरी फेवरेट नहीं हैं, तो इसलिए आप मोस्टली मुझे तुरई, परवल एंड कुछ ही सिलेक्टेड सब्जियां देखेंगे बनाते हुए। वैसे ऐसा नहीं है कि सारी सब्जियां खाती नहीं हूँ, खाती डेफिनेटली हूँ, बट कुछ फेवरेट्स हैं और कुछ ईज़िली अवेलेबल होते हैं। तो यहाँ पर मैंने नमक डाल दिया है और फिर ये धीरे धीरे पकना शुरू हो चुका होगा। बहुत सिंपल सी सब्ज़ी है, कुछ ज़्यादा करना नहीं होता है। बना करके आप जैसे आराम से चढ़ा दिया और आराम से ये धीरे धीरे बनकर अपना रेडी हो जाता है। तो अभी फ़िलहाल बारी है इसको ढक करके अच्छे से पकने देने की। मीनवाइल इसको ढक दिया था, ढक करके दूध चढ़ाने के लिए आ गई थी। दूध ख़त्म हो गया था और ये सिड्स फार्म का दूध का पैकेट है जो मैं आपको दिखा रही हूँ। ये buffalo milk है एंड एक्सेलेंट milk है। ये मैं पिछले एक साल से यूज़ कर रही हूँ और मुझे इसका टेस्ट, इसका हर एक चीज़, मतलब कि इससे निकलने वाली मलाई, इसका दही, एवरीथिंग is so awesome. मतलब बहुत ही ज़्यादा अच्छा टेस्ट, चाहे आप दही बनाइए, कुछ भी बनाइए, ये मतलब बेस्ट ऑफ द बेस्ट है। तो क्या आपने, अगर आप बैंगलोर में रहते हैं तो क्या आपने सिड्स फार्म का दूध या दही या पनीर, उनके और भी बहुत सारे प्रोडक्ट्स हैं। तो वो आप एक बार ज़रूर अगर आपने नहीं अभी तक यूज़ किया है तो आप डेफ़िनेटली एक बार ट्राई करके देखें और it's really really very good. तो यहाँ पे मैंने दूध चढ़ा दिया, चावल भी पकने के लिए मैंने चढ़ा दिया, चावल की भी तैयारी हो गई। गर्म पानी, जैसा कि मैंने आपको हमेशा पहले के वीडियोस में भी बताया है, मैं केटल में ही गर्म पानी कर लेती हूँ और उसके बाद पानी और चावल दोनों एक साथ में बर्तन में डाल देती हूँ ताकि टाइम थोड़ा कम लगे और चीज़ें थोड़ी फास्ट हों। जैसा कि मैंने आपको बताया है, lazy people will always think of finishing the work faster. तो you know if you if you really want a team, अगर आप एक टीम बना रहे हैं then make sure कि उसमें कुछ ना कुछ लेज़ी लोग ज़रूर हों। मीनवाइल, क्योंकि वो हमेशा आपकी मदद करेंगे चीज़ों को बेहतर तरीके से और क्रिएटिव तरीके से कंप्लीट करने में। आ, हल्दी डाल चुकी हूँ उसमें, नमक पहले ही डाल दिया था, अभी मिक्स कर रही हूँ और मिक्स करने के बाद धीरे-धीरे वो ऑलमोस्ट पकने लगेगा जब तक उसका पानी लाइक फुल्ली अब्जॉर्ब नहीं हो जाएगा। मीनवाइल ये देखिए मेरे बेटे ने कितनी सुंदर कार की ड्राइंग बनाई है। वो बहुत सुंदर कलरिंग और ड्राइंग करता है। जब भी उसको फ्री टाइम होता है तो आप देख सकते हैं सारी चीज़ें निकली हुई मिल जाएंगी आपको, मतलब जो भी आर्ट एंड क्राफ्ट की चीज़ें हैं, और वो बैठकर अपना आराम से ड्राइंग कलरिंग करता रहता है। तो he is an artist. Meanwhile भूख लग गई थी, तो भूख लगने के बाद फिर जल्दी से खाना खा लिया, कुछ नहीं, सिंपल सा था। और यहाँ पर मैं रेडी कर रही हूँ हिबिस्कस का hair mask. Hair mask mostly आप इसको कह सकते हैं कि शैम्पू ही है एक तरीके से। अगर आपको डैंड्रफ की प्रॉब्लम है या रूखे बाल हैं, बाल झड़ते हैं या फास्ट हेयर ग्रोथ चाहिए तो ये आप ज़रूर ट्राई करें। करीब दस हिबिस्कस के फूल, गुड़हल के फूल मैंने ले लिए, अच्छे से धो लिए उनको और धोने के बाद साफ़ पानी में मैंने उनको डुबो दिया। साफ़ पानी में डुबोने के बाद मैंने उसमें एलोवेरा ऐड किया था। घर का ही एलोवेरा है और मैं इसको अपने हाथों से ही यहाँ पर मैश कर रही हूँ। मैश करने से इसके सारे जो पेटल्स हैं, जो पंखुड़ियाँ हैं, वो अच्छे से पानी में मिक्स हो जाएंगी। तो you can see कि अभी थोड़ा समय भी नहीं हुआ है, लेकिन कितना जेल लाइक कंसिस्टेंसी आ गया है इसका। आप कहीं पर भी पढ़ कर के देखें कि हिबिस्कस का जो फूल होता है, गुड़हल का जो फूल होता है, उसमें जो प्रॉपर्टीज़ होती हैं वो बालों की ग्रोथ के लिए एक्सेलेंट होती हैं। तो आ, मैंने घर का ही एलोवेरा यूज़ किया था, मैंने कोई एलोवेरा जेल एंड एनीथिंग नहीं ख़रीदा हुआ डाला। मुझे नेचुरल ही बनाना सही लगा, तो डाल करके मैंने हाथों से ही मैश कर लिया था। तो मैं बता रही थी आपको कि डैंड्रफ के लिए एक्सेलेंट होता है। अगर आपके बाल झड़ते हैं तो एक चीज़ थोड़ा ऑब्ज़र्व करिए सबसे पहले कि आपके बालों की या आपकी आ, सर की स्कैल्प हेल्थ कैसी है, यानी कि आपके स्कैल्प पे क्या डैंड्रफ जमी हुई है या कोई स्कैल्प पे कोई भी किसी भी तरीके की अगर गंदगी होगी तो फिर हेयर फॉल डेफिनेटली होता रहेगा, इररेस्पेक्टिव कि आप कुछ भी करके देख लें, कोई से कोई शैम्पू चेंज कर लें, कंडीशनर चेंज कर लें, कुछ नहीं होने वाला है। तो आ, सबसे पहले स्कैल्प हेल्थ को अगर आपको अच्छा करना है तो हिबिस्कस को यानी गुड़हल के फूल को अपने हेयर केयर रूटीन का एक हिस्सा बनाएं। तो यहाँ पर मैंने मैश कर दिया दोनों को, एलोवेरा जेल को और हिबिस्कस के फूलों को एक साथ। एंड uh, मैंने एक बड़ा सा एलोवेरा का लीफ लिया था और अराउंड दस हिबिस्कस के फूल लिए थे, दोनों को मैश कर दिया था। और अभी फ़िलहाल आधे घंटे से ऊपर आपको इसको रखना है, तो डेफिनेटली मेरा आधा घंटा से तो ऊपर ही हो चुका था इसको भिगो कर रखते हुए। तो मैं अभी अपने हाथों से ही ड्रेन कर रही हूँ। अगर आप चाहें तो आप सीवर यूज़ कर सकते हैं, चाय छन्नी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने हाथों का ही यूज़ किया है। तो एकदम जेल लाइक कंसिस्टेंसी आ गई है। इसको बालों पर लगाकर कम से करीबन 40 मिनट से एक घंटे आप ज़रूर रखें। आपके बाल बिल्कुल बहुत ज़्यादा soft, fast growth and above all जो मैंने बताया आपको कि स्कैल्प हेल्थ के लिए बहुत बेस्ट है, यानी कि डैंड्रफ को जड़ से ख़त्म करता है और हेयर ग्रोथ का तो मास्टर है ये। तो आप देख सकते हैं कि पानी ऑलमोस्ट रेडिश काइंड ऑफ हो चुका है और जेल लाइक कंसिस्टेंसी भी हो चुकी है। अगर पॉसिबल है तो आप आधे घंटे से ऊपर इसको रखें, मतलब आधे घंटे से ऊपर भिगो करके रखें और सर पर जब लगाएं तो कम से कम से कम 40 मिनट तो ज़रूर रखें। अगर आपको मेरा कंटेंट अच्छा लग रहा है, पसंद कर रहे हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। तब तक के लिए बाय बाय, फिर मिलती हूँ। Thank you so much, bye, take care all of you.